बिहार बोर्ड से जितने भी परीक्षार्थी क्लास 11th में नामांकन के लिए Ofss के पोर्टल पे ऑनलाइन आवेदन किए हैं, तो आपका Merit list कब आएगा और नामांकन की प्रक्रिया में काफी कुछ बदल चुका है। पहले क्या होता था कि आपका प्रथम Merit list आता था, अगर उसमें आपका नाम वगैरह नहीं होगा तो द्वितीय Merit list जारी किया जाता था, फिर आपका तृतीय Merit list आता था, तब स्पॉट एडमिशन वगैरह होता था। बट इस साल एक ही Merit list आएगा, मतलब फर्स्ट Merit list आएगा, उसमें अगर आपका नाम होगा तो आपका नामांकन होगा, अगर नहीं होगा तो सीधे आपको स्पॉट एडमिशन का मौका मिलेगा। तो काफी कुछ बदला है, नया अपडेट भी जारी कर दिया गया है Ofss के तरफ से। तो अगर आप भी इंटरमीडिएट सत्र 2024 से 26 में नामांकन के लिए, क्लास 11th में नामांकन के लिए Ofss के पोर्टल पर आवेदन वगैरह कर दिए हैं, तो आपके लिए आज का ये वीडियो काफी महत्वपूर्ण है। नामांकन की पूरी प्रक्रिया, जो नया प्रक्रिया लागू किया गया उसको हम लोग समझेंगे। उससे पहले जो भी विद्यार्थी नामांकन वगैरह के लिए अभी ऑनलाइन आवेदन नहीं किए हैं तो 31 तक अर्थात कि कल तक लास्ट डेट है, उसके बाद पोर्टल क्लोज्ड हो जाएगा। और मैट्रिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा का भी रिजल्ट बिहार बोर्ड जारी कर दिया है, तो उसमें भी उत्तीर्ण छात्र छात्राएं आवेदन कर सकते हैं। आइए समझते हैं जो ऑफिशियल अपडेट आया है कि कब तक आपका Merit list वगैरह जारी किया जाएगा। यहाँ पे देखिएगा, शिक्षा विभाग की तरफ से जारी किया गया ऑफिशियल अपडेट है। इस अपडेट में बताया जा रहा है कि पूरा नामांकन की प्रक्रिया यहाँ पे आगे बताया गया कि अब Ofss के तहत जो नामांकन होता था उसमें काफी कुछ संशोधित किया गया। Ofss पर आवेदन की अंतिम तारीख कल अर्थात कि 31 मई के दिन आवेदन के लिए पोर्टल बंद कर दिया जाएगा। कब आपका Merit list आएगा तो देखिए, पहले होता था कि प्रथम Merit list का डेट था, द्वितीय, तृतीय, बट अब ऐसा कुछ नहीं है, सीधे एक ही Merit list आएगा। इसलिए बताया जा रहा है कि ग्यारहवीं नामांकन हेतु विद्यालय का आवंटन तो 7 जून 2024 तक अर्थात कि 7 जून तक आपका Merit list जारी कर दिया जाएगा। नामांकन 12 जून तक चलेगा। जिन भी विद्यार्थियों का Merit list में नाम आएगा उनका 12 जून तक नामांकन कराना होगा। स्पॉट एडमिशन एवं नामांकन की प्रक्रिया 16 जून तक समाप्त हो जाएगा और एक 11th में पढ़ाई वगैरह 16 जून से शुरू होगा। आप से दो तीन जानकारी आपको मिल गया कि आपका Merit list 7 जून तक आ जाएगा। अब देखिए पहले क्या होता था, जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि पहले पहले प्रथम Merit list जारी होता था, उसमें अगर आपका नाम होगा तो आपको कोई घबराने की बात नहीं, द्वितीय Merit list आता था, फिर तृतीय Merit list, उसके बाद ये स्पॉट एडमिशन वगैरह का मौका मिलता था। और बीच बीच में आप स्लाइड अप भी कर सकते थे अपने मनपसंद स्कूल कॉलेज में नामांकन के लिए, बट अब वो सभी प्रक्रिया शिक्षा विभाग बंद कर दिया है। अर्थात कि अब ना ही आप स्लाइड अप कर सकते हैं, ना ही द्वितीय Merit list आएगा, ना ही तृतीय Merit list आएगा, सीधे आपका प्रथम Merit list आएगा। 7 जून से 12 जून तक आप 7 जून को जारी हो जाएगा लेटेस्ट 7 जून तक, और 12 जून तक नामांकन आप कराएंगे। उसके बाद जहां जहां सीट खाली होगा तो स्पॉट एडमिशन के लिए नामांकन की प्रक्रिया की शुरुआत हो जाएगा। आप देखिए इससे आपको क्लियर हो गया कि एक ही Merit list जारी होगा, स्लाइड अप वगैरह का मौका नहीं मिलेगा। अब समझिएगा एक Merit list जारी क्यों होगा। बिहार बोर्ड ने नया नियम लगा दिया है कि जहां से आप 10वीं की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए हैं वहीं से आपको 10+2 मतलब कि अपना ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई करना होगा। स्कूल में टेन प्लस टू नहीं है तभी आपके घर के निकटतम जो सबसे निकटतम टेन प्लस टू विद्यालय होगा वहीं से आप पढ़ाई करेंगे, चाहे आप अदर स्टेट बोर्ड के छात्र हैं या आप सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड के छात्र हैं, तो आपके घर के आसपास जो भी बिहार बोर्ड का टेन प्लस टू विद्यालय होगा, क्योंकि अब डिग्री कॉलेज में तो पढ़ाई वगैरह बंद कर दिया गया है इंटर का, तो वहीं से आपको पढ़ाई करना होगा। तो इसीलिए मान लीजिए जो विद्यार्थी जहां से दसवीं उत्तीर्ण किए हैं तो उन सब का वहां पे इलेवेंथ में नामांकन के लिए प्रथम Merit list में ही नाम आ जाएगा, तो द्वितीय और तृतीय Merit list आपको जारी ही नहीं होगा। स्पॉट एडमिशन में किनको मौका मिलेगा, तो जो विद्यार्थी किसी कारण से आवेदन वगैरह नहीं कर पाए हैं या वैसे विद्यार्थी जो मान लीजिए किसी दूसरे जगह पे नामांकन कराना चाहते हैं, अर्थात कि जहां से दसवीं उत्तीर्ण किए हैं वहां से वो नहीं पढ़ाई करना चाहते हैं, अदर विद्यालय से अपना नामांकन कराना चाहते हैं, तो उनके लिए स्पॉट एडमिशन का विकल्प खुला है। तो स्पॉट एडमिशन में काफी थोड़ा जटिल प्रक्रिया है कि आप जहां से दसवीं उत्तीर्ण किए हैं वहां से आपको एसएलसी वगैरह प्राप्त करना होगा, फिर आपको डीओ के पास जाकर हस्ताक्षर करना होगा, तब स्पॉट एडमिशन आपको, तब आप स्पॉट एडमिशन दूसरे जगह करा सकते हैं। उसमें कारण वगैरह पूछा जाएगा तो आपको बताना होगा कि मैं वर्तमान में अपने घर पर रह के नहीं स्टडी कर रहा हूं, भले ही मैंने दसवीं की बोर्ड एग्जाम यहां से उत्तीर्ण किया था, मैं अपना पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस का क्राइटेरिया पूरा करूंगा, तब आपका नामांकन होगा। थोड़ा सा जटिल कर दिया गया है प्रक्रिया। डॉक्यूमेंट्स वगैरह की बात करें तो देखिए डॉक्यूमेंट्स आपसे कुछ ज्यादा मांगा नहीं जाएगा। अगर आप मान लीजिए जहां से दसवीं उत्तीर्ण किए हैं वहीं पे, इसीलिए तो देखिए अभी तक मार्कशीट वगैरह भी आपका नहीं आया। जो विद्यार्थी मैट्रिक की बोर्ड एग्जाम दो हज़ार चौबीस में उत्तीर्ण कर चुके हैं बिहार बोर्ड से, उनका मार्कशीट वगैरह भी नहीं आया है। तो अगर आप जहां से दसवीं उत्तीर्ण किए हैं वहीं पर अगर आपको इलेवेंथ में नामांकन लेना है तो ज्यादा डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपसे मांगा नहीं जाएगा, ना ही आपसे मार्कशीट मांगा जाएगा, ना ही आपसे एसएलसी मांगा जाएगा, क्योंकि उसी स्कूल में आप नामांकन ले रहे हैं तो स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट की कोई आवश्यकता ही नहीं है। बस अगर आपको आरक्षण वगैरह का लाभ उठाना होगा तो पहले से आपके पास होगा, जाति, आय, जो भी निवास वगैरह, उसको आप सबमिट करेंगे तो आरक्षण का मतलब कि आरक्षण का आप लाभ उठा सकते हैं। बाकी कुछ ज्यादा डॉक्यूमेंट्स लगेगा नहीं। हाँ, जो विद्यार्थी दूसरे जगह नामांकन के लिए जाएंगे या जो अदर स्टेट बोर्ड के छात्र हैं, सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड के छात्र हैं, उनको मार्कशीट, एसएलसी ये सभी चीज देना होगा। उसके साथ साथ आप माइग्रेशन सर्टिफिकेट वगैरह, ठीक है। और जो विद्यार्थी दसवीं की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए हैं और उसी स्कूल में इलेवेंथ में नामांकन कराने जा रहे हैं तो उनको तो कोई दिक्कत, तो उनको तो कोई भी ज्यादा डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा। आपको बस सीधे अगर आप आरक्षण के लाभ उठाना चाहते हैं तो कुछ डॉक्यूमेंट्स लगेगा, तो सीधे फोटो अगर आप लेकर जाएंगे आपका नामांकन हो जाएगा और जो इंटीमेशन लेटर आएगा उसको डाउनलोड करके आपको लेकर जाना होगा। तो क्लियर हो गया कि अब Merit list एक ही आएगा, सात जून तक जारी हो जाएगा और उसके बाद सीधे स्पॉट एडमिशन वगैरह का आपको मौका मिलेगा। नामांकन की पूरी प्रक्रिया समझने के लिए सिंपल सा आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम A r carrier point type करके सर्च कीजिए। आपके सामने जो स्पेलिंग लिखा हुआ रहा होगा यही स्पेलिंग आपको टाइप करके सर्च करना है। आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा इस तरह A r carrier point dot com website पे सिंपल सा आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए ऑफिशियल वेबसाइट कुछ इस रूप में ओपन कर देगा। यहाँ पे नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और नीचे की तरफ आइएगा तो एडमिशन कैटेगरी में देखिए सारा यहाँ पे जानकारी है, Merit list वगैरह यहाँ पे सात जून तक Merit list आएगा वो भी यहाँ पे अपडेट है। ऑनलाइन आवेदन करना है, जो जो 11th admission को लेकर अपडेट आता है वो सारा अपडेट देखिए यहाँ पे आपके लिए अपडेट कर दिया गया है। तो सिंपल सा अगर Merit list वगैरह जैसे ही जारी होगा आपको नाम देखना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। आवेदन वगैरह करना है आपको तो यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। जो मैं औफीशियल अपडेट दिखा रहा था कि हर एक चीज का डेट आया है तो यहां से आप क्लिक करके पढ़ सकते हैं। तो हर एक अपडेट है यहाँ पे। जैसे मैंने Merit list वाले पोस्ट पे क्लिक किया तो आपके सामने कुछ इस तरह एक एक जानकारी यहाँ पे ओपन कर देगा। नीचे की तरफ बढ़ के हर एक जानकारी आप पढ़ सकते हैं। नामांकन की पूरी प्रक्रिया क्या है देखिए यहाँ पे पूरा जानकारी है। यहाँ पे स्लाइड अप वगैरह तो स्लाइड अप बंद कर दिया गया है, वो भी यहाँ पे बताया जा रहा है। पूरा डेट वगैरह अपडेट है कि एक ही Merit list आएगा। यहाँ पे देखिए स्लाइड अप की प्रक्रिया क्लोज्ड हो चुका है, स्पॉट एडमिशन कब से होगा पूरा यहाँ पे जानकारी है। यहाँ पे देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा तो मैं बता दिया शुरू में ही कि अभी इन सभी डॉक्यूमेंट्स की कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ अदर स्टेट बोर्ड के छात्रों से डॉक्यूमेंट्स मांगा जाएगा, क्योंकि जो विद्यार्थी जहां से दसवीं उत्तीर्ण किए हैं वहां पे आप 11th में नामांकन कराएंगे तो कोई भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह की आवश्यकता नहीं है। Merit list में नाम देखने के लिए यहाँ पे लिंक वन और लिंक दो बना है। सिंपल सा किसी भी लिंक पे आपको क्लिक करना है। इसी तरह आपका इंटीमेशन लेटर जैसे ही लिंक एक्टिव होगा तो यहाँ पे बारकोड नंबर जो आप आवेदन प्रिंट आउट किए होंगे उस पर दिया होगा और मोबाइल नंबर अपना भरिएगा जो एफ एस भरे होंगे, और एक कैप्चा और प्रिंट बटन पे क्लिक करेंगे आपको बता देगा कि आपका कहां पे आपका नामांकन वगैरह होने जा रहा है 11th में, ठीक है। और यहां से आप स्टूडेंट लॉगिन के सामने जो क्लिक here बना है इस पे भी क्लिक करके आप देख सकते हैं। और स्टूडेंट लॉगिन करके अभी आप वर्तमान में अपना जानकारी वगैरह कुछ भी एडिट वगैरह भी करना है तो वो भी आप कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं कि आपका सभी जानकारी सही सही शो कर रहा है कि नहीं। उम्मीद कर रहा हूं नया जो ऑफिशियल अपडेट जारी हुआ है उस आप समझें आपका Merit list कब आएगा, एक ही Merit list जारी होगा और पूरा कैसे नामांकन की नया प्रक्रिया है मैंने आपको समझाने का प्रयास में किया हूं। सीधे अब Merit list आएगा उसको आपको डाउनलोड करना होगा A r carrier point dot com website के एडमिशन कैटेगरी के इस पोस्ट से, और उसमें आपका विद्यालय का नाम रहेगा और संकाय रहेगा कि इस विद्यालय में आपको इस संकाय से जाकर नामांकन कराना है, और एक ही Merit list में सभी विद्यार्थियों का नाम आ जाएगा तो वहां पे जाकर आपको नामांकन करा लेना है। अब नामांकन की प्रक्रिया काफी आसान हो गया, बट यही है कि आप मन, अपने मनपसंद स्कूल कॉलेज में अब एडमिशन वगैरह नहीं ले सकते हैं, उसके लिए थोड़ा सा प्रक्रिया जटिल कर दिया गया है। बाकी आप जहां पे दसवीं की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए हैं वहां अगर आप नामांकन लेते हैं तो वहां पे आपको नामांकन लेने में काफी सुविधा होगा और काफी कम डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगा जाएगा। बाकी ऐसे जैसे कोई अगला अपडेट आएगा उसकी जानकारी हम आपको देंगे। बाकी जानकारी आप A r carrier point dot com website के एडमिशन कैटेगरी से आकर पढ़ लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।